कुछ फ्लावरिंग प्लांट ऐसे होते हैं जिनका पॉलिनेशन चमगादड़ करते हैं। यह प्लांट है क्लियोमी स्पिनोसा का, जिसे स्पाइनी स्पाइडर फ्लावर कहते हैं। वैसे अगर आप इंटरनेट पे स्पाइडर फ्लावर सर्च करेंगे तो वो क्लियोमी हेसलरियाना दिखाएगा, उसमें थोड़े कांटे होते हैं और ये दोनों ही क्लियोमी फैमिली में आते हैं, जिसे स्पाइडर फ्लावर, स्पाइडर वीड्स या फिर बी प्लांट कहते हैं। यह एक एनुअल फ्लावर है जो कि ट्रॉपिकल साउथ अमेरिका का नेटिव है और यह वहाँ पे गर्मियों में उगता है, लेकिन हमारे यहाँ नॉर्थ इंडिया में यह एक विंटर फ्लावर है। इसके फ्लावर्स की स्मेल बहुत ही अच्छी होती है जो कि जैस्मिन की स्मेल से मिलती जुलती है। वहीं इसके फूल कई कलर में आते हैं, जैसे कि वाइट, पिंक, रेड या फिर इनके मिक्स कलर में, और आप इनमें से ये कुछ कलर देख सकते हैं। और मैंने इन सबको ये एक ही पॉट में लगाया हुआ है और ये क्लस्टर में ये काफ़ी अच्छे तरीके से खिल रहे हैं। वैसे इस प्लांट की हाइट लगभग 120 सेंटीमीटर यानी कि 4 फीट के करीब चली जाती है। और जो ये इसका स्पाइडर लुक है ये इसके स्टेमन और सीड पॉट की वजह से आता है। तो ये इसका ये सीड पॉट आप ये देख सकते हैं। तो ये फ्लावरिंग अभी-अभी स्टार्ट हुई है तो इसलिए इसके सीड पॉट ज़्यादा नहीं बने हैं, लेकिन ये नीचे तरफ से ये सीड पॉट बनते जाएंगे और ये ऊपर तरफ से फ्लावरिंग होती जाएगी। तो ये काफ़ी लंबा हो जाता है फ्लावर और इसके फ्लावर काफ़ी लंबे समय तक चलते हैं। इस प्लांट को लिटिल क्राउडिंग पसंद है और ये आप ये देख रहे हैं, ये 8 इंच का मेरा ये छोटा सा गमला है और मैंने इसमें लगभग ये दर्जन भर से ज़्यादा प्लांट लगाए हैं। और ये इनकी ये कलर देखिए, ये लगभग सबके कलर अलग-अलग ही हैं और यह प्लांट इसमें बहुत अच्छे तरीके से चल रहा है। मैंने इसके सीड अक्टूबर में लगाए थे और इसमें लगभग ढाई महीने बाद ही फ्लावरिंग स्टार्ट हो गई। तो इसकी पत्तियां आप ये देख रहे हैं, ये 7 लीफ होती हैं और इसमें ये भी देखने में मुझे तो बहुत ही अच्छी लग रही हैं। और ये पूरा प्लांट ये इस तरीके से ये लुक दे रहा है, तो ये भी काफ़ी अच्छा लग रहा है। इस प्लांट में बहुत ही लंबे समय तक फ्लावरिंग होती है और इसमें हमेशा नए-नए फूल बनते रहते हैं। वैसे इसके फ्लावर इवनिंग से लेकर के मॉर्निंग तक ही अच्छे से खिले रहते हैं और जैसे ही इस पर दोपहर की सनलाइट पड़ती है ये बंद हो जाते हैं। तो ऐसा यह प्लांट अपने फ्लावर्स में मॉइस्चर को रिटेन करने के लिए करता है। वैसे भी यह प्लांट थोड़ा ड्रॉट टॉलरेंट और हीट टॉलरेंट प्लांट है, तो इस प्लांट को बहुत ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो इसीलिए ये अपने फूलों में भी मॉइस्चर को रिटेन करने के लिए ये अपने फ्लावर्स को बंद कर लेता है। तो इस समय ये साढ़े दस बजे का ही टाइम हो रहा है और मैंने इस प्लांट को छाँव में रखा है, फिर भी आप ये देख रहे हैं इसके ये सारे फूल ये बंद होना शुरू हो गए हैं। तो ऐसा लगता है कि जैसे इसके फूल मुरझा गए हैं, लेकिन इवनिंग जैसे ही होगी और इस पर सनलाइट नहीं पड़ेगी तो ये प्लांट फिर से खिल उठेगा।
यह प्लांट भले ही ड्रॉट टॉलरेंट हो, लेकिन फिर भी इसे मॉइस्ट एरिया पसंद है और इस प्लांट में फ्रिक्वेंट वाटरिंग करनी पड़ती है। तो अब इस प्लांट की कुछ बेसिक केयर की बात कर लेते हैं, जिसमें सबसे पहला आता है सनलाइट। तो इस प्लांट को फुल सन वाली लोकेशन में रखना सही रहता है और आप इसे ऐसी जगह पे रखें जहाँ पर इस पर कम से कम चार पाँच घंटे की डायरेक्ट सनलाइट पड़े। वहीं अब बात करते हैं इसके सॉइल की। तो इस प्लांट को मॉइस्ट लोकेशन पसंद है, लेकिन अगर आप इस प्लांट को गमले में लगा रहे हैं तो जो इसकी पॉटिंग मिक्स है आप इसे वेल ड्रेन ही बनाएं। तो मैंने जो इसकी पॉटिंग मिक्स बनाई है उसमें 60 परसेंट मिट्टी, 20 परसेंट गोबर की खाद और 20 परसेंट उसमें रेत मिलाई है और इस सॉइल मिक्स में ये बहुत ही अच्छे तरीके से चल रहा है। हाँ, अगर आपके पास नीम केक या फिर नीम की खली है तो आप इस पॉटिंग मिक्स में मिला सकते हैं। तो अब बात करते हैं फर्टिलाइज़र की। तो इस प्लांट में नॉर्मल ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र डालिए, उसमें यह प्लांट बहुत ही अच्छे तरीके से चलता है, जैसे कि गोबर की खाद या फिर वर्मी कंपोस्ट, और आप चाहें तो इसका लिक्विड कंपोस्ट भी बना करके डाल सकते हैं। वहीं जब यह प्लांट ढाई महीने का हो जाए और इसमें फ्लावरिंग का समय हो जाए, तब आप इसमें सरसों की खली का खाद डालिए, उससे इसमें बहुत ही अच्छे तरीके से फ्लावरिंग होगी। मैंने भी इसमें सरसों की खली का खाद ही डाला है और उससे आप ये देखिए जितने भी प्लांट हैं उन सब में ये बहुत ही अच्छे तरीके से इसमें ये फ्लावरिंग हो गई है। तो अब बात करते हैं इसके प्रोपोगेशन की। तो आप इस प्लांट को सीड के थ्रू प्रोपोगेट कर सकते हैं और जब आप इसकी सीड को लगाएंगे तो सीड के लगाने के लगभग ढाई से तीन महीने के अंदर ही इसमें फ्लावरिंग स्टार्ट हो जाती है। तो आज के वीडियो बस इतना ही। जल्दी मिलते हैं नए प्लांट के वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।